दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है चंद्रिका प्रसाद। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे संविधान के भाग। संविधान के भाग दोस्तों, संविधान का ब्लूप्रिंट है। अगर संविधान का भाग आपके समझ में आ गया तो पूरा संविधान आपके समझ में आ जाएगा और पढ़ने में आसानी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं संविधान के भाग। भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग एवं बारह अनुसूचियां हैं। संविधान संशोधन द्वारा भाग चार का, भाग नौ का और भाग चौदह का जोड़े गए। इस प्रकार इनकी संख्या पच्चीस हो गई है। भाग एक। भाग एक में एक से चार अनुच्छेद शामिल हैं, जिसमें संघ का नाम और राज्य क्षेत्र, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना, नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं और नामों के परिवर्तन के संबंध में प्रावधान किया गया है। भाग दो, इसमें अनुच्छेद पाँच से अनुच्छेद ग्यारह तक शामिल हैं, जिसमें भारत की नागरिकता के संबंध में प्रावधान किया गया है तथा कानून द्वारा नागरिकता के आधार को नियंत्रित या निर्देशित करने के लिए संसद को शक्ति प्रदान की गई है। भाग तीन, इसमें अनुच्छेद बारह से पैंतीस शामिल हैं, जिसमें मौलिक अधिकार का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद बारह में राज्य की परिभाषा दी गई है। अनुच्छेद तेरह मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और संवैधानिक उपचारों का प्रावधान भाग तीन में किया गया है। भाग चार, इसमें अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन शामिल हैं, जिसमें राज्य के नीति निदेशक तत्वों को रखा गया है। इसमें राज्य को सामाजिक तथा आर्थिक स्वतंत्रता प्रदान करने, समान सिविल संहिता निर्मित करने, पंचायतों को गठित करने तथा कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए राज्यों को निर्देश दिया गया है। इसमें कृषि और पशुपालन के संगठन, पर्यावरण की रक्षा एवं सुधार, वन और वन्य जीवों की सुरक्षा, राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं के संरक्षण, कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण तथा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि के संबंध में राज्यों को निर्देश दिए गए हैं।
भाग चार का इसमें केवल अनुच्छेद इक्यावन का शामिल है, जिसमें नागरिकों के मूल कर्तव्यों को विहित किया गया है। यह भाग बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया था। भाग पाँच, इसमें अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक शामिल है, जिसमें संघीय कार्यपालिका और संघीय न्यायपालिका के संबंध में प्रावधान किया गया है, जिसमें राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री, भारत के महान्यायवादी तथा संसद की क्रियाकलापों के संबंध में प्रावधान किया गया है। उच्चतम न्यायालय का गठन, न्यायाधीशों की नियुक्ति, पदावधि तथा उच्चतम न्यायालय के कार्यों का प्रावधान है। इसके साथ ही भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति, कार्य एवं शक्तियों की व्याख्या की गई है। भाग छः, इस भाग में अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक शामिल हैं, जिसमें राज्यों की कार्यपालिका, विधायिका तथा न्यायपालिका से संबंधित प्रावधान किया गया है। राज्यपाल की नियुक्ति, योग्यता तथा शक्तियाँ, मंत्रिपरिषद एवं मुख्यमंत्री तथा राज्य विधानमंडल के क्रियाकलापों का वर्णन किया गया है। भाग सात, इसमें अनुच्छेद दो सौ अड़तीस शामिल था, जो प्रथम अनुसूची के संबंध में प्रावधान करता था। इस अनुच्छेद को सातवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छप्पन में निकाल दिया गया। भाग आठ, इस भाग में अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस से तीन सौ बावन शामिल हैं, जो संघ राज्य क्षेत्रों यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान करता है। भाग नौ, भाग नौ में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस अड़ा तक शामिल हैं, जिसमें ग्राम पंचायतों के संबंध में प्रावधान किया गया है। भाग नौ का भाग नौ का में नगर पालिकाओं के बारे में प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ता से दो सौ तिरालीस या छ। भाग दस, भाग दस में अनुसूचित जाति एवं जनजाति के क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में प्रावधान शामिल है। अनुच्छेद 244 से 244 का तक। भाग ग्यारह। भाग ग्यारह में केंद्र राज्य संबंध का प्रावधान किया गया है, जिसमें अनुच्छेद 245 से दो तक शामिल हैं। इसमें विधायी संबंध, प्रशासनिक संबंध एवं वित्तीय संबंध शामिल है। भाग बारह। इसमें अनुच्छेद दो से 300 का तक शामिल हैं। वित्त संपत्ति संविदाएँ एवं वाद के नाम से इस भाग को जाना जाता है। इसमें भारत एवं राज्यों की संचित निधि, लोक लेखा और आकस्मिकता निधि, वित्त आयोग, भारत तथा राज्यों द्वारा उधार लेने का प्रावधान है। भाग तेरह। इसमें अनुच्छेद 301 से 307 शामिल हैं, जिसमें भारत के राज्य क्षेत्रों के भीतर व्यापार वाणिज्यिक एवं समागम के संबंध में प्रावधान किया गया है।
पच्चीस में पच्चीस और अट्ठाईस के बीच में।
भाग चौदह। इसमें अनुच्छेद 308 से 323 तक शामिल किया गया है। संघ एवं राज्यों के अधीन सेवाएँ, संघ लोक सेवा आयोग तथा राज्य लोक सेवा आयोग के बारे में प्रावधान भाग चौदह में किया गया है। भाग चौदह का अनुच्छेद 223, अनुच्छेद 323 का और अनुच्छेद 323 खा। इसमें प्रशासनिक अधिकरण तथा अन्य अधिकरणों के संबंध में प्रावधान किया गया है। यह भाग बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। भाग पंद्रह, अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस। भाग पंद्रह में निर्वाचन आयोग के गठन, उसके कार्य एवं शक्तियों के बारे में प्रावधान किया गया है। निर्वाचक नामावली, वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचनों का संचालन, विधानमंडलों के निर्वाचन के संबंध में विधि निर्मित करने की संसद की शक्ति तथा निर्वाचन मामलों में न्यायालय द्वारा हस्तक्षेप के वर्णन के संबंध में प्रावधान करता है।
भाग सोलह, अनुच्छेद 330 से 342। संसद एवं राज्य की विधानसभाओं में अनुसूचित जाति, जनजाति तथा आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों के लिए आरक्षण की व्यवस्था भारतीय संविधान के भाग सोलह में किया गया है। भाग सत्रह, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन राजभाषा। इसमें संघ की भाषा, प्रादेशिक भाषाओं तथा उच्चतम न्यायालय आदि की भाषाओं के संबंध में प्रावधान किया गया है। भाग अट्ठारह, अनुच्छेद तीन सौ बावन से तीन सौ साठ आपात उपबंध। इसमें आपातकाल की उद्घोषणा, राज्यों में आपातकाल तथा वित्तीय आपात तथा इसके प्रभावों के संबंध में प्रावधान किया गया है। भाग उन्नीस, अनुच्छेद तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ। राष्ट्रपति तथा राज्यपालों के संरक्षण, संसद तथा राज्य विधानमंडलों की कार्यवाहियों के संरक्षण आदि के संबंध में प्रावधान किया गया है। भाग बीस, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन। भाग बीस में संविधान में संशोधन करने की शक्ति तथा संविधान संशोधन की प्रक्रिया से संबंधित प्रावधान किया गया है। भाग इक्कीस, इसमें अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे तक शामिल हैं। इसमें अस्थायी संक्रमणकालीन तथा कुछ राज्यों के संबंध में विशेष उपबंध किया गया है। राज्य सूची के विषय पर संसद को कानून बनाने की शक्ति अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर। जम्मू कश्मीर के बारे में विशेष प्रावधान था, अनुच्छेद 370 भाग 21 में शामिल था। इसके अलावा महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, गोवा आदि राज्यों के संबंध में विशेष उपबंध भारतीय संविधान के भाग 21 में किया गया है।
भाग बाईस, अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे। भारतीय संविधान के भाग बाईस में संविधान के संक्षिप्त नाम, प्रारंभ में हिंदी भाषा में प्राधिकृत पाठ आदि के संबंध में प्रावधान किया गया है।